नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti PCS चैनल की इस नई वीडियो में। आज की इस वीडियो के माध्यम से हम मध्य प्रदेश राज्य में पिछले हफ्ते की जो ज़रूरी घटनाएं रही हैं, जो खबरें रही हैं, उन खबरों को, उन घटनाओं को सवालों के जरिए समझने की कोशिश करेंगे। तो जाहिर तौर पर ये जो सवाल होंगे ये आपके लिए आपके प्रश्न पत्र के लिहाज से बहुत ज़रूरी साबित हो सकते हैं। तो ऐसे में चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और देखते हैं आज का हमारा पहला सवाल। आज का हमारा पहला सवाल है कि प्रदेश में यानी मध्य प्रदेश में पशु एम्बुलेंस सेवा की शुरुआत कब से की जाएगी? हमारे ऑप्शन हैं option A 25 March, option B 1 April, option C 1 मई या फिर ऑप्शन डी 1 जून। तो इसका सही जवाब है कि मध्य प्रदेश में 1 अप्रैल से पशु एम्बुलेंस सेवा यानी एनिमल एम्बुलेंस सेवा की शुरुआत की जा रही है। अब ये जो पूरी सेवा है, ये जो पूरी सर्विस है, इस सर्विस को मध्य प्रदेश में पशुपालन विभाग द्वारा शुरू किया जा रहा है। इसके अलावा इस एम्बुलेंस में मुख्य तौर पर एक डॉक्टर मौजूद होगा, एक कंपाउंडर मौजूद होगा और एक ड्राइवर भी मौजूद होगा। और ये जो एम्बुलेंस होंगी, इन एम्बुलेंस के जरिए पशुओं की जान बचाने में बहुत ज़्यादा सहायता मिलेगी। इसके अलावा इस पूरी सेवा को सही ढंग से लागू करने के लिए मध्य प्रदेश की सरकार ने कॉल सेंटर की भी व्यवस्था की है और इस कॉल सेंटर की व्यवस्था को सही ढंग से चलाने के लिए तकरीबन 1238 लोगों को रोजगार भी दिया गया है, उनकी भर्ती भी की गई है। तो जाहिर तौर पर मध्य प्रदेश की सरकार का ये जो प्रयास है, इस प्रयास के माध्यम से राज्य में पशुओं को बचाने, पशुओं की जान को बचाने में बहुत ज़्यादा सहायता मिलेगी। तो ये तो पहले सवाल की बात हुई। आगे बढ़ते हैं, अपने अगले सवाल को देखते हैं। हमारा अगला सवाल है कि प्रदेश में किसकी अध्यक्षता में डिस्ट्रीब्यूशन रिफॉर्म समिति का गठन किया गया है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए राज्य के मुख्यमंत्री, ऑप्शन बी राज्य के मुख्य सचिव, ऑप्शन सी राज्य के विद्युत सचिव या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है कि मध्य प्रदेश की सरकार ने हाल ही में राज्य के मुख्य सचिव की अध्यक्षता में एक डिस्ट्रीब्यूशन रिफॉर्म कमेटी या फिर समिति का गठन किया है। इस समिति का काम क्या होगा? तो इस समिति का काम होगा कि केंद्र सरकार द्वारा साल 2021 में डिस, जो डिस्कॉम कंपनियां हैं उनको सुधारने के लिए, उनकी हालत में सुधार करने के लिए जिस योजना की शुरुआत की गई थी, उस योजना का राज्य में क्रियान्वयन देखना कि राज्य में उस योजना को सही ढंग से लागू किया जा रहा है या फिर नहीं किया जा रहा है।
ये जो योजना है, हमने बात की कि साल 2021 में शुरू हुई थी और इस योजना के माध्यम से मुख्य तौर पर सरकार का प्रयास है कि जो भारत में जो तमाम डिस्कॉम कंपनियां हैं, खासतौर पर जो सरकारी डिस्कॉम कंपनियां हैं, डिस्कॉम मतलब जो बिजली डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियां हैं, उन कंपनियों की आर्थिक स्थिति में कुछ हद तक सुधार किया जाए, क्योंकि पिछले कुछ समय से लगातार भारत की जो तमाम डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियां हैं, उन कंपनियों की जो फाइनेंशियल पोजीशन है वो लगातार बहुत ज़्यादा खराब हो रही थी। तो इसी को ध्यान में रखते हुए सरकार द्वारा 2021 में एक योजना की शुरुआत की गई थी और मध्य प्रदेश में इस योजना के सही ढंग से क्रियान्वयन को सुनिश्चित करने के लिए मध्य प्रदेश की सरकार द्वारा इस पूरी समिति को गठित किया गया है और इसकी अध्यक्षता कर रहे हैं मध्य प्रदेश के मुख्य सचिव। काम क्या करेगी ये समिति? तो ये समिति मुख्य तौर पर इस योजना की प्रगति की समीक्षा करेगी, इसमें इसकी गुणवत्ता में सुधार पर जोर दिया जाएगा। इसके अलावा इस योजना को और बेहतर ढंग से किस तरह से लागू किया जा सकता है राज्य में, डिस्कॉम की हालत में कैसे सुधार किया जा सकता है, इस पूरे विषय को लेकर भी ये समिति अपने सुझाव प्रस्तुत करेगी। तो ये तो समिति की बात हुई, डिस्कॉम कंपनियों की बात हुई। अब आगे बढ़ते हैं, अपने अगले सवाल पर ध्यान देते हैं। आज का हमारा अगला सवाल है कि मध्य प्रदेश के किस जिले में पीएम मित्र मेगा एकीकृत टेक्सटाइल पार्क स्थापित किए जाने का विचार है? हमारे ऑप्शन है option A Dhar, option B Alirajpur, option C Indore या फिर ऑप्शन डी कटनी। तो इसका सही जवाब है कि मध्य प्रदेश के धार जिले में इस पूरे मेगा पार्क को स्थापित करने की बात की जा रही है, जिस मेगा पार्क में मुख्य तौर पर टेक्सटाइल सेक्टर पर जोर दिया जाएगा। यहाँ पर जो कपड़ा उद्योग है, जो पूरी टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, उस इंडस्ट्री को डेवलप करने पर जोर दिया जाएगा। इसके अलावा ये जो पार्क स्थापित किया जा रहा है, ये पार्क मुख्य तौर पर केंद्र सरकार द्वारा स्थापित किया जा रहा है और केंद्र सरकार ने इस तरह के सात पार्क स्थापित करने की बात की है और अलग-अलग राज्यों में स्थापित किए जाएंगे। तो ऐसे में मध्य प्रदेश का जो चयन हुआ है उसमें मध्य प्रदेश का धार जिला चुना गया है। इसके अलावा इस पूरे पार्क के तहत सरकार की घोषणा के तहत सात राज्य शामिल हैं। इसमें इन सात राज्यों में मुख्य तौर पर तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश शामिल हैं। तो जाहिर तौर पर इसके माध्यम से मध्य प्रदेश का जो, जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, मध्य प्रदेश का जो वस्त्र उद्योग है, उस वस्त्र उद्योग को काफी ज्यादा इसके माध्यम से सहायता मिलेगी। तो ये तो हमारे सवाल की बात हुई। अब आगे बढ़ते हैं, अपने अगले सवाल पर बात करते हैं। हमारा अगला सवाल है कि प्रदेश के राज्यपाल द्वारा पंडित उद्धव दास मेहता पुरस्कार प्रदान किया गया है। हमारा सवाल ये है कि ये पुरस्कार किस क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, किस सेक्टर से जुड़ा हुआ है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए आयुर्वेद, ऑप्शन बी खेल, ऑप्शन सी शिक्षा या फिर ऑप्शन डी साहित्य यानी लिटरेचर। तो इसका सही जवाब है कि ये जो पूरा पुरस्कार है पंडित उद्धव दास मेहता पुरस्कार, ये पुरस्कार मुख्य तौर पर मध्य प्रदेश में आयुर्वेद क्षेत्र से जुड़ा हुआ है और इस बार मध्य प्रदेश के राज्यपाल द्वारा तकरीबन पांच लोगों को ये पुरस्कार प्रदान किया गया। जाहिर तौर पर ये बहुत महत्वपूर्ण पुरस्कार हो जाता है क्योंकि पुरस्कार को राज्य के राज्यपाल द्वारा प्रदान किया गया है। इस पुरस्कार की बात करें तो ये पुरस्कार मुख्य तौर पर राज्य में उन व्यक्तियों या फिर संस्थाओं को दिया जाता है जो कि आयुर्वेद के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा उत्कृष्ट काम करते हैं या फिर जिन्होंने आयुर्वेद के क्षेत्र में नवाचार किया है या फिर कोई रिसर्च की है, ऐसे इंस्टीट्यूशंस को, ऐसी कंपनियों को, ऐसे लोगों को ये पूरा पुरस्कार प्रदान किया जाता है। इस पूरे पुरस्कार के तहत राज्य सरकार मुख्य तौर पर एक लाख रुपए की राशि प्रदान करती है, एक प्रशस्ति पत्र भी दिया जाता है। तो ये तो इस पुरस्कार की बात हुई। अब आगे बढ़ते हैं, अपने अगले सवाल पर बात करते हैं। हमारा अगला सवाल है कि मध्य प्रदेश के किस जिले को मॉडल कॉलेज का टैग दिए जाने की बात की जा रही है या फिर मॉडल कॉलेज का टैग दिया जा रहा है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान इंदौर यानी आईआईटी इंदौर। हमारा दूसरा ऑप्शन है अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी विद्यालय जो कि भोपाल में मौजूद है। हमारा तीसरा ऑप्शन है शामगढ़ गवर्नमेंट कॉलेज या फिर चौथा ऑप्शन है option D Rewa engineering college. तो इसका सही जवाब है कि मध्य प्रदेश में शामगढ़ गवर्नमेंट कॉलेज को मॉडल कॉलेज का टैग दिए जाने की बात की जा रही है। अब इस पूरे टैग के तहत होगा क्या, उस पर बात करें तो इस पूरे टैग के तहत मुख्य तौर पर कॉलेज का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उस इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट पर जोर दिया जाएगा। वहां पर कटिंग एज टेक्नोलॉजी विकसित की जाएगी, यानी जो एडवांस टेक्नोलॉजी है उस एडवांस टेक्नोलॉजी को इस कॉलेज में पेश किया जाएगा। वहां के इंफ्रास्ट्रक्चर पर विका, के विकास पर जोर दिया जाएगा। इसके अलावा कॉलेज में एक ई लाइब्रेरी भी गठित की जाएगी, स्पोर्ट्स पर ध्यान दिया जाएगा। तो इस तरह से इस पूरे टैग के माध्यम से इस पूरे कॉलेज को मध्य प्रदेश में एक मॉडल कॉलेज के तौर पर विकसित करने की कोशिश की जाएगी, जो कि जाहिर तौर पर जब एक कॉलेज विकसित होगा तो इसकी वजह से इसके प्रभाव स्वरूप मध्य प्रदेश के जो दूसरे तमाम कॉलेज हैं उन कॉलेजेस को भी एक उम्मीद मिलेगी कि वहां पर भी बेहतर सुविधाएं दी जा सकती हैं। तो ये तो कॉलेज की बात हुई। अब आगे बढ़ते हैं, अपने अगले सवाल पर बात करते हैं। हमारा अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा मध्य प्रदेश का राजकीय पुष्प है यानी स्टेट फ्लावर है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए सफेद लिली, ऑप्शन बी गुलाब, ऑप्शन सी ट्यूलिप या फिर ऑप्शन डी गुलनार। तो इसका सही जवाब है कि सफेद लिली यानी व्हाइट लिली को मध्य प्रदेश का राजकीय पुष्प माना जाता है। इसके बारे में और ज़्यादा विशेष बात करें तो व्हाइट लिली जो है वो एक बारहमासी फूल है, यानी हमें हर साल सभी महीनों में देखने को मिलता है। इसके अलावा ये जो फूल है इसका वैज्ञानिक नाम है लिलियम कैंडियम और साथ ही ये लिलीसिया परिवार से संबंध रखता है। इसके अलावा इस फूल को जड़ी बूटी के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके बहुत सारे वैज्ञानिक और आयुर्वेदिक गुण भी मौजूद हैं और इसी वजह से इस पूरे फूल को मध्य प्रदेश में बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है, बहुत विशेष माना जाता है और इसी वजह से इसे राज्य का स्टेट फ्लावर भी घोषित किया गया है। आगे बढ़ते हैं, अपने अगले सवाल पर बात करते हैं। हमारा आज का अगला सवाल है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो हमें बताना है कि मध्य प्रदेश क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्यों के मामले में कौन से नंबर पर आता है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए पहले नंबर पर, ऑप्शन बी दूसरे नंबर पर, ऑप्शन सी तीसरे नंबर पर या फिर ऑप्शन डी चौथे नंबर पर। तो इसका सही जवाब है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश भारत में दूसरे नंबर पर आता है, यानी ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाता है। इसके बारे में और विस्तार से बात करें तो पहले नंबर पर आता है राजस्थान और दूसरे नंबर पर आता है मध्य प्रदेश। लेकिन इससे पहले यानी साल 2000 से पहले जब मध्य प्रदेश का विभाजन नहीं हुआ था, छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से अलग नहीं हुआ था, तब मध्य प्रदेश भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य हुआ करता था। लेकिन साल 2000 में मध्य प्रदेश का विभाजन हुआ, छत्तीसगढ़ अलग हो गया और छत्तीसगढ़ के अलग होने के बाद मध्य प्रदेश क्षेत्रफल के मामले में दूसरे नंबर पर आ गया। तो ये तो हुई आज की पूरी खबरों की बात, आज के सवालों की बात। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में जिन खबरों, जिन सवालों, जिन बिंदुओं पर बात की गई है वो आपको समझ में आएंगे और यदि आपके प्रश्न पत्र में इनसे जुड़ा कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।